जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हिंदी मस्ती क्लासेस में। कैसे हो आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे।
आज का टॉपिक है जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। संज्ञान का अर्थ होता है किसी चीज़ के बारे में जानना होता है, उसे संज्ञानात्मक कहते हैं। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक चिकित्सक मनोवैज्ञानिक थे। जीन पियाजे का जन्म अठारह सौ छियानवे ईस्वी में हुआ था। जीन पियाजे ने अपने बच्चों पर प्रयोग किए थे और उनकी अवस्थाओं में हुए परिवर्तन को खोजा था। संज्ञानात्मक विकास के अन्य नाम। संज्ञानात्मक विकास के अन्य नाम संज्ञानात्मक विकास, विकासात्मक का सिद्धांत, मानसिक विकास, अवस्था का सिद्धांत भी कहते हैं। संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाएं। जीन पियाजे ने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को चार अवस्थाओं में वर्गीकृत किया किया गया है। पहला संवेदिक गामक अवस्था, जो दो से जीरो से दो वर्ष होता है, यानी जन्म से दो वर्ष के लिए होता है। पूर्व सक्रियात्मक अवस्था दो से सात वर्ष के लिए होता है। मूर्त सक्रियात्मक अवस्था जो सात से ग्यारह वर्ष की होती है। चौथा औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था, इसे अमूर्त अवस्था भी कहते हैं, यह ग्यारह से पंद्रह वर्ष तक होता है या उससे ऊपर होता है। पहला संवेदिक गामक अवस्था जो जीरो से दो वर्ष के होता है, यानी जन्म से लेकर दो वर्ष तक होता है। इसमें इसमें बच्चा इंद्रियों के माध्यम से सीखता है। परिचितों का मुस्कान के साथ स्वागत करना तथा अपरिचितों को देखकर भय का प्रदर्शन करते हैं, जैसे आँख, नाक, त्वचा, नाक, क्रियाएं, पकड़ना, खेलना, लिखना आदि हैं। वस्तु अस्थायित्व। वस्तु अस्थायित्व, इसमें वस्तु अस्थायित्व का गुण आ जाता है, यानी बच्चे अपने दिमाग में वस्तुओं को छाप बनाना शुरू कर देता है, जिसमें वह छिपी हुई वस्तु को ढूंढ लेता है। इसमें वस्तु अस्थायित्व का मतलब इसमें यह होता है कि जैसे किसी बच्चे उसको अगर हम कोई वस्तु दिखाकर छिपाते हैं तो वो बच्चा ढूंढ लेता है। दूसरा पूर्व सक्रियात्मक अवस्था जो दो से सात वर्ष की अवस्था में, यह दो से सात वर्ष की अवस्था होती है। इस अवस्था में बालक पड़ोसी बच्चों के साथ खेलता है, यानी पड़ोसी बच्चों के मित्र बना, पड़ोसी बच्चों हैं उसको अपना मित्र बना लेता है, उसके साथ खेलता है, उसके साथ रहता है। बालक को शब्दों एवं प्रतीकों का प्रयोग करता है, प्रतीकात्मक खेल खेलता है। इसमें बच्चा शब्दों और प्रतीकों का प्रयोग करता है, यानी सिंबलों का प्रयोग करता है, प्रतीकात्मक खेल खेलता है, सिंबलों का प्रयोग करके हर चीज़ खेलता है, सीखता है।
खिलौने की वायु इसी अवस्था को कहा जाता है। इस दौरान उसमें भाषा का विकास प्रारंभ हो जाता है। पूछता है खिलौने की आयु किस अवस्था को कहा जाता है, तो उसका आंसर लगाइएगा पूर्व सक्रियात्मक अवस्था, यानी इसे टॉय एज भी कहते हैं। इसमें अनुकरणशीलता पाई जाती है। शिशु अहमवादी होता था, दूसरों को कम महत्व देता है। जीवाद जीवाद जब बच्चा सजीव और निर्जीव वस्तुओं का अंतर नहीं कर पाता है। जैसे एग्जाम्पल में मान लीजिए बच्चा जा रहा है, कहीं गिर गया, उससे चोट लग गई, या तो दरवाजे से टकरा कर चोट लग जाती है तो रोने लगता है। तो उसकी मम्मी उसकी मम्मी होती है तो वो पूछती है मेरे बेटे को चोट कैसे लगी, तो उस दरवाजे को उसकी मम्मी थप्पड़ से मारती है और बच्चा देखकर चुप हो जाता है, उसे उसमें अंतर नहीं लगता है। वो ये समझता है मम्मी ने उसे थप्पड़ मार दिया, इस समझकर वो चुप हो जाता है। दूसरा अहं केंद्रीय, जब वो बच्चा यह सोचना शुरू कर देता है कि जो वह कर रहा है, सोच रहा है, वह सब ठीक है। अहं केंद्रीय मतलब इसी की बात सर्वोपरि है। अगर बच्चे को चॉकलेट खाना है तो सभी लोग चॉकलेट खाएंगे, यही ये बच्चा सोचता है। मुझे आइसक्रीम खाना है तो पूरी पूरी दुनिया आइसक्रीम खाएगी, ये सोचता है बच्चा। ये अहम केंद्रित होता है। अपलटावी के गुण, इसमें बच्चा वस्तुओं, संख्याओं, समस्या आदि को उलटना पलटना नहीं कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल में चार प्लस छः दस होता है, छः प्लस चार उसको पता ही नहीं है जो उसमें क्या आता है। जैसे उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है, लखनऊ के मुख्यमंत्री कौन है उसको पता ही नहीं है, इसमें नहीं सीख पाता है। इसे अपलटावी के गुण कहते हैं। केंद्रीकरण, एक समय में किसी वस्तु की केवल एक विशेषता पर ध्यान दे पाना पाने की प्रवृत्ति को केंद्रीकरण कहते हैं। किसी वस्तु को एक ही वस्तु को एक ही समय में एकदम से देखना ध्यान से, उसको हम केंद्रीकरण कहते हैं। संरक्षण, संरक्षण अगर किसी वस्तु के साइज या शेप में चेंज कर दे तो उसकी क्वालिटी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन बच्चा इसको समझ नहीं पाता। जैसे दो गिलास है, एक चौड़ा गिलास है और एक लंबा है, और दोनों के और दोनों की क्वालिटी बराबर है, दोनों की मात्रा बराबर है, और दोनों में पानी रख दिया जाए तो बच्चा बड़ा बड़ा ही गिलास उठाएगा, क्योंकि उसे पता है बड़ा वाले गिलास में पानी ज़्यादा है, लेकिन इसमें भी उतना ही पानी है जितना इसमें भी। उसे ये ये सोच कर छोड़ देता है ये छोटा गिलास है, इसमें ज़्यादा होगा, इसलिए इसे उठाता है।
क्रमबद्धता, क्रमबद्धता इसमें वस्तु और तथा तथ्यों को उनके आकार में रखना नहीं सीख पाता है। इसमें बच्चा किसी वस्तु को या तथ्यों को उसके आकार या साइज के हिसाब से नहीं रख पाता है। कभी बड़ा रखेगा तो कभी छोटा रखेगा, फिर कभी बड़ा रखेगा, कभी छोटा रखेगा, उससे भी बड़ा रखेगा, फिर उससे बड़ा रखेगा, फिर छोटा रखेगा। एक क्रमबद्धता उसमें नहीं होती है। वस्तु जैसे दो चीज़, रुई और एक के जी पत्थर में अंतर नहीं कर पाता है। रुई ज़्यादा होता है और पत्थर कम होता है तो वो रुई को कहेगा ज़्यादा है तो रुई स्पर्श करेगा। इसमें इस बात की उसको पता नहीं है दोनों की वजन एक बराबर है। तीसरा, मूर्त सक्रियात्मक अवस्था। मूर्त का अर्थ होता है जिन्हें हम छू सकते हैं, हम देख सकते हैं, पकड़ सकते हैं, उन्हें हम मूर्त कहते हैं। इस अवस्था में बच्चे के सामने रखी हुई चीज़ों को देख कर ही कुछ कर सकता है या उन पर चिंतन करना शुरू कर देता है। बच्चा इनमें उन्हीं चीज़ों पर चिंतन करता है जो मूर्त हैं, जो हम छू सकते हैं, देख सकते हैं, उन्हीं को पर चिंतन करता है। इस अवस्था में अपलटावी, जीवाद, मुद्रा, भार संरक्षण, गणितीय क्रमबद्धता की योग्यता आदि का गुण आ जाते हैं। इसमें बच्चा अपलटावी के गुण, जीवाद, मुद्रा, भार संरक्षण, गणितीय क्रमबद्धता आदि सब का गुण आ जाता है। उसे पता होता है चार प्लस छः दस होता है, छः प्लस चार दस होता है, उसे ये ये भी पता होता है। संरक्षण, उसे बड़ा गिलास और छोटा गिलास, अगर बड़ा है छोटा है तो दोनों, अगर दोनों का क्वांटिटी बराबर है, दोनों में समान पानी रहता है, इसको ये पता रहता है। संरक्षण, भार पता रहता है जी एक किलो रुई और एक के जी पत्थर दोनों बराबर होंगे। क्रमबद्धता, उसे ये पता चल जाता है ये छोटा है, बड़ा है, फिर उससे बड़ा है, फिर उससे बड़ा है, ऐसे करके क्रमबद्ध लगाना स्टार्ट कर देता है। इस अवस्था में बालक दिन, तारीख, समय आदि बताने योग्य हो जाता है। अवस्था में बालक सही अनुपात का अंतर, आकार, भार, क्रम आदि को समझने लगता है। आगमनात्मक तर्कना यह भी इसी अवस्था में आता है, यानी जब बच्चा उदाहरण के ऊपर आधारित होकर तर्क करता है, यानी इसमें बच्चे को पहले उदाहरण दिया जाता है, फिर बाद में नियम बताया जाता है। जैसे एग्जाम्पल में पेड़ जरूरी है या नहीं हमारे लिए, बच्चा का आंसर करता है, बच्चा आंसर करता है क्योंकि इसमें इससे हमें ऑक्सीजन मिलता है।
चौथा, औपचारिक सक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त अवस्था ग्यारह से पंद्रह वर्ष या इससे ऊपर होता है। इस अवस्था में किशोर अमूर्त चिंतन करने का योग्य भी हो जाता है, जैसे स्मरण, मनन आदि करता है। इसमें बच इसमें बच्चा चीज़ पे अपने अंदर ही विचार करेगा, चिंतन करने लगता है। निगमनात्मक तर्कन, इसमें नियमों को ऊपर तर्क करने लगता है, इसमें नियमों के ऊपर तर्क करने लगता है, इसमें नियमों को बताया जाता है, फिर उदाहरण बताया जाता है। इसमें पहले नियम बताया जाता है, फिर उदाहरण बताया जाता है। इस अवस्था में मानसिक योग्यता का पूर्ण विकास हो जाता है। इस अवस्था में ऊपरी कल्पना चिंतन पाया जाता है, यानी सर्वोच्च चिंतन पाया जाता है। पियाजे का भाषा पर विचार, विचार पहले आता है, बाद में भाषा आता है, जबकि लेवास्की ने कहा था पहले भाषा आता बाद में विचार आता है।